तो हेलो दोस्तों, Ncert Aim Point में आपका स्वागत है। जिन बच्चों का रिजल्ट बेकारा रहा है या कुछ मार्क्स कम आए हैं, जिनको लगता है कि हमारे मार्क्स कम दिए गए हैं, या जो बच्चे फेल हो गए हैं वो अपना साल कैसे बचाएं, क्या उनको पेपर देना होगा, फॉर्म कैसे भरना होगा, तो जो स्क्रूटनी का फॉर्म है जिसमें कॉपी रीचेक होती है, तो मैं पूरी जानकारी आपको देने वाला हूं। आपको बने रहना है हमारे चैनल के साथ में और पूरी वीडियो को अंत तक आपको देखना है, तभी आपके हर स्टेप समझ में आने वाले हैं। यदि आप जरा सा भी स्किप कर दोगे वीडियो को तो बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा, तो आपको पूरी वीडियो को देखना है। तो आइए चलते हैं कि कैसे आपको अपनी कॉपी रामनगर बोर्ड में रीचेक करानी है, ठीक है। तो आइए चलते हैं। तो प्यारे दोस्तों देख लेते हैं, ये कल शाम को ये आउट हुआ था एक नोटिफिकेशन, कार्यालय सचिव उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिसर रामनगर नैनीताल, और ये लिखा हुआ है 2022-23 दिनांक 6 जून 2022। विज्ञप्ति सूचना कुछ ऐसी आपको ध्यान से समझना है, जो बच्चे रीचेकिंग के लिए कॉपी करना चाहते हैं, कॉपी चेक कराना चाहते हैं, और काफ़ी चांस रहते हैं, बच्चे काफ़ी पास भी होते हैं, तो मैं पूरी जानकारी आपको देने वाला हूं। उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिसर रामनगर नैनीताल के हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट परीक्षा वर्ष 2022 की परीक्षा में सम्मिलित परीक्षार्थियों को अवगत कराया जाता है कि परीक्षाफल घोषणा के उपरांत यदि कोई परीक्षार्थी अपने किसी विषय या प्रश्न पत्र की उत्तर पुस्तिका की संरीक्षा कराना चाहता है, मतलब चेकिंग कराना चाहता है, तो वे संरीक्षा शुल्क रुपये सौ रुपये प्रति प्रश्न पत्र की दर से कोष पत्र चालान के माध्यम से उत्तराखंड के किसी भी राजकोष या भारतीय स्टेट बैंक में सुसंगत लेखा शीर्षक इतने शिक्षा, खेल, कला और संस्कृति, सामान्य शिक्षा 102 माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की परीक्षा का शुल्क के खाते में जमा कर प्रति मूल, मूल प्रति एवं अंक पत्र मैं इसमें आपको बताने वाला हूं। देखो इसमें क्या बोला गया है, जो भी आप प्रश्न पत्र चेक कराओगे तो एक मान लो आपके दो पेपर में आपके कम मार्क्स हैं या आप उनमें फेल हो, तो आपको कॉपी रीचेकिंग कराने के लिए आपको पर पर्सन पर प्रश्न पत्र सौ रुपये का चालान कटवाना होगा, और वो जो चालान होगा वो आप भारतीय स्टेट बैंक में से भी कटवा सकते हो, ठीक है। या शिक्षा, खेल, कला और संस्कृति, सामान्य शिक्षा इसमें काफी दिए हुए हैं, तो आप भारतीय स्टेट बैंक में जाना और आप अपना चालान कटवाना, कितने सब्जेक्ट में या एक या दो या तीन सब्जेक्ट में आप फेल हो या आपके कम मार्क्स हैं, ठीक है। तो कितना पर सब्जेक्ट आपको सौ रुपए का चालान कटवाना है भारतीय स्टेट बैंक में जाकर। और साथ ही बोला गया है कि आप जो परीक्षाओं का शुल्क के खाते में जमा कर कोष पत्र चालान की मूल प्रति एवं अंक पत्र की छाया प्रति, या हम बोल सकते हैं इंटरनेट प्रति भी मान्य है। मतलब इंटरनेट से अपनी जो आपकी टेंथ और ट्वेल्थ की जो मार्कशीट है उसको निकलवाना, और जो आगे मैं आपको फॉर्म दिखाने वाला हूं उस फॉर्म में और साथ ही चालान, ये तीन चीजें आपको भेजनी है, तो चालान भी आपको भेजना होगा उसके साथ में, और जो आपका जो इंटरनेट से आप अपनी मार्कशीट निकालोगे उसकी फोटोकॉपी भी आपको भेजनी होगी। तो इंटरनेट प्रति भी मान्य है सहित अपना संरक्षा आवेदन पत्र परिषद कार्यालय में प्रेषित करें। मतलब कहने का ये हुआ कि आपको ये करना है बाई पोस्ट, स्पीड पोस्ट से आपको नजदीकी जो आपका स्पीड पोस्ट होगा उसमें आपको ऊपर, अ, पूरा एनवलप के अकॉर्डिंग आपको उसमें पूरा पता लिखना है और वहां पर भेज देना है। संरक्षा आवेदन पत्र समस्त संलग्नों को सहित परीक्षा फल परिणाम घोषित होने की तिथि से 10 दिन के अंदर परिषद कार्यालय में पहुंचाना अनिवार्य है। मतलब कहने का ये हुआ कि आपको 30 दिन के भीतर आपको रामनगर बोर्ड में, अ, ये चीजें, ये पूरा अपना जो डाटा है ये आपको पहुंचाना है। दोबारा से ध्यान से सुन लो, फिर बच्चों के मैसेज आते हैं। आपको जितने पेपर कराने हैं, अपनी कॉपी रीचेक करानी है, तो एक यदि आपको एक सब्जेक्ट की करानी है तो आपको 100 रुपये लगेंगे, दूसरे कॉपी की करानी है तो आपके 200, तीन के 300। ठीक है, ड्राफ्ट उसी के अकॉर्डिंग आपको भारतीय स्टेट बैंक में बनवाना होगा। ठीक है, तो आगे लिखा गया है कि संरक्षा आवेदन पत्र संबंधित विद्यालय से प्राप्त किए जा सकते हैं। देखो, संरक्षा आवेदन पत्र, जो संरक्षा आवेदन पत्र है मतलब जो स्क्रूटनी के, जो रीचेकिंग के फॉर्म है वो आपके विद्यालय से प्राप्त किए जा सकते हैं, लेकिन आपको स्कूल में जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि स्कूल अभी ऑफ है, भले ही वहां पर बाबू लोग बैठे हों, लेकिन मैं आपको पूरा फॉर्म अभी पीडीएफ के फॉर्म में मैं दिखाने वाला हूं, उसको समझाने वाला हूं कैसे कैसे आपको फॉर्म भरना है। ठीक है, संरक्षा आवेदन पत्र एवं निर्देश परिषद कार्यालय की वेबसाइट्स यानी U B S C dot U K dot G O V dot in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने डाउनलोड किया हुआ है, आप उसका प्रिंट आउट निकलवा लेना। जिन परीक्षार्थियों को अपनी वर्ष 2022 की परीक्षा की मूल्यांकित उत्तर पुस्तिका की छाया प्रति प्राप्त करनी हो, वे निर्धारित शुल्क रुपये चार सौ रुपये प्रति प्रश्न पत्र की दर से उपरोक्त अनुसार सुसंगत लेखा शीर्षक में जमा कर कोष पत्र चालान की मूल प्रति, अंक पत्र की छाया या इंटरनेट प्रति मान्य आधार कार्ड की, हाँ देखो ध्यान से समझना, अब आधार कार्ड की छाया प्रति भी आपको सौ प्रमाणित सहित अपना आवेदन पत्र परिषद कार्यालय में प्रेषित कर मूल्यांकित उत्तर पुस्तिकाओं की छाया प्रति प्राप्त कर सकते हैं। तो ये सब बोला गया है कि आधार कार्ड की भी आपको फोटोकॉपी इसके साथ लगानी है। मतलब मैं बताऊं आपको चालान पर पेपर चालान आपको, ठीक है, और जो स्क्रूटनी का फॉर्म है, जो रीचेकिंग का फॉर्म है वो, और साथ ही आधार कार्ड। उक्त से संबंध आवेदन पत्र एवं निर्देश परिषद की website W W U B S C dot U K dot G O V dot in पर भी उपलब्ध है। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अब हम चलते हैं जो स्क्रूटनी का फॉर्म है, जो मैं आपको पीडीएफ फॉर्म में देने वाला हूं, एक बार मैं उसको समझा देता हूं, तो आपको बने रहना है। ठीक है, तो चलते हैं।
तो दोस्तों ये स्क्रूटनी का फॉर्म है और आपकी जो रीचेकिंग के लिए कॉपी का आपको जो भेजना है वो स्पीड पोस्ट से, तो वो ये वाला फॉर्म है। मैं पीडीएफ इसकी सेंड कर दूंगा, ठीक है। तो पीडीएफ तो ये सेंड होगी व्हाट्सएप पर ही। हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट परीक्षा 201, केवल इस पत्र को सचिव uttarakhand विद्यालय शिक्षा परिषद रामनगर नैनीताल के कार्यालय में कोष पत्र सहित प्रेषित करें। कहने का मतलब ये हुआ कि आपको चालान के अकॉर्डिंग इसको करना है। बिना कोष पत्र के कोई आवेदन पत्र स्वीकार न होगा। तो आप आराम से शिद्दत के साथ में अपने टीचर से पूछकर, यानी हमसे पूछो या किसी से पूछो जो जानकार हैं, तो उन्हीं के अकॉर्डिंग आपको बहुत ज़्यादा ध्यान से इस फॉर्म को भरना है। तो परीक्षार्थी द्वारा साफ-साफ सभी प्रविष्टियों को पूरा भरा जाए। हाई स्कूल एवं इंटर स्पष्ट रूप में अंकित करें। परीक्षा का नाम, अनुक्रमांक अंकों में भी लिखना है, शब्दों में भी लिखना है। शनि रिक्शा के लिए आवेदन पत्र, शनि रिक्शा मतलब रीचेकिंग के लिए सचिव uttarakhand विद्यालय शिक्षा परिषद रामनगर नैनीताल के कार्यालय कोष में की मूल प्रति सहित परीक्षा फल घोषित होने की तिथि से 10 दिन के अंदर अवश्य प्राप्त हो जाए। संरक्षा शुल्क बैंक ड्राफ्ट या पोस्टल ऑर्डर के रूप में स्वीकार नहीं किया जाएगा और ऐसे आवेदन पर निरस्त समझे जाएंगे। परीक्षा शुल्क 100 रुपये विषय के प्रति प्रश्न पत्र है, मतलब एक प्रश्न पत्र का आपको 100 रुपये का चालान कटवाना होगा। साथ में जहां पर फोटो लिखा हुआ है यहाँ पर आपको फोटो लिखना है और ये सभी है। परीक्षार्थी का पूरा नाम हिंदी में होना चाहिए, अनुक्रमांक हिंदी में होना चाहिए और अंग्रेजी में होना चाहिए और विद्यालय का नाम अंग्रेजी में, ठीक है। कोष पत्र संख्या रुपए कितने हैं आपको लिखना है, राज्य को राजकोष में जमा कीजिए। मोबाइल नंबर आपको लिखना है, आपको सभी दिखाई दे रहे हैं। संरक्षा के विषय यहाँ अंकित करें, मतलब जो आपको रीचेकिंग करानी है उसका विषय का नाम, कितने आपको विषय, विषय का नाम जिसमें संरक्षा यानी कॉपी रीचेकिंग करानी है, उसमें 1 2 3 4 5 ये जो लिखे हुए हैं ना, इसमें आप आपको, आपको सब्जेक्ट रखना है। पूरा पता आपको लिखना है, मोबाइल नंबर सहित लिखना है, दिनांक लिखना है जो भी दिनांक है और 2000 जो भी 22 है। तो प्रार्थी के हस्ताक्षर, यहाँ पर आपको हस्ताक्षर करने हैं, ठीक है। तो ध्यान से समझते रहना। ये आवेदन पत्र के साथ एक सादा लिफाफा पते सहित जिससे, जिस पते पर परीक्षार्थी समीक्षा परिणाम की, अ, सूचना चाहता है, संलग्न कार्य अनिवार्य होना चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि लिफाफा भी आपके साथ, एनवलप भी आपके साथ होना चाहिए, एनवलप में ही आप उसको भेजोगे। पूरा डा-, इसमें लिखा हुआ है कि संलग्न करना अनिवार्य होगा, जिस पर रजिस्ट्री हेतु निर्धारित शुल्क का डाक टिकट लगाना होगा। जब आप स्पीड पोस्ट करने के लिए जाओगे तो वहां से आपको 5 या 10 रुपए का एक डाक टिकट मिल जाएगा, तो उसको आपको लगाना होगा ऊपर ही लिफाफे पर। तो ये शिक्षा खेल एवं संस्कृति, सामान्य शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा, बोर्ड परीक्षा शुल्क। तो समीक्षा शुल्क उक्त लेखा शीर्ष में 100 रुपये प्रति विषय के प्रति प्रश्न पत्र की दर से राजकीय कोष में आपको ये चालान द्वारा जमा करना होगा, ठीक है। I hope आपको इतना समझ में आ रहा होगा। तो जो भी जिस बच्चे की दिक्कत है तो ये यहाँ पर दिया हुआ है।
कृपया निम्नलिखित कॉलम में प्राप्तांकों का उल्लेख कीजिए। परीक्षा ये 2022 के लिए है, हाई स्कूल अथवा इंटर, अंक चिट की प्रमाणित प्रतिलिपि। तो आपको अनुक्रमांक लिखना है, नाम लिखना है और किस वर्ष में हो आप वो लिखना है। यहाँ पर विषय लिखित, लिखित में आपके कितने आए, थ्योरी में कितने आए हैं, प्रयोगात्मक प्रैक्टिकल में कितने आए, योग कितना है, ग्रेड कितनी है, संपूर्ण योग कितना है, ग्रेड तो हमारे यहाँ नहीं चलती है, संपूर्ण योग कितना है आपका पर सब्जेक्ट, परीक्षा फल का जो परसेंटेज है वो कितना है, ठीक है। ये सभी आपको भर लेने हैं, दिनांक आपको लिखना है और यहाँ पर अपने परीक्षार्थी के हस्ताक्षर आपको कर लेने हैं, ठीक है। मैं एक <clears throat> भेज दूंगा इसमें लिख कर ना व्हाट्सएप पर। परीक्षार्थी यहाँ पर अपना नाम तथा पूरा पता लिखे, तो सेवा में जो भी है, सेवा में जो भी है तो आप लिख देना कि अपना पूरा नाम, पूरा पता, कहाँ से रहने वाले हो, तो पूरी अपनी डिटेल दे देना। भाई अपना जो पोस्ट है उसका नाम भी, ब्लॉक का नाम भी, सब कुछ आपको लिख देना है। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा शायद। आगे हम चल लेते हैं। तो यहाँ पर ये लास्ट है, यहाँ पर कृपया इस पन्ने को अपने पास संदर्भ के लिए रखें। जो ये थ्री पेज है, तार का पता, इंटरमीडिएट रामनगर प्रेषक, सचिव उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद कार्यालय रामनगर। तो आपको मैं एक बात बता दूं, ये जहां पर आपको भेजना है ये पूरा आपको लिखना है वहां पर, ठीक है। एनवेलोप पर, लिफाफे पर आपको ये लिखना है कि हम वहां पर भेज रहे हैं, और ये फोटोकॉपी आपको अपने पास रखनी है, ठीक है। तो इसमें लिखा हुआ है, ये आप पढ़ सकते हो। और अनुक्रमांक, परीक्षा का नाम, इंटरमीडिएट वर्ष का उल्लेख जिस पर, तो आप अपने वर्ष का नाम बहुत ध्यान से, वो सारी चीज़ें जो मैंने लिखी बताई हुई है आपको। कोष पत्र में परीक्षार्थी का नाम, पूर्ण पता, अनुक्रमांक, परीक्षा का नाम, वर्ग स्पष्ट रूप में अंकित होना चाहिए। कोष पत्र की दाहिनी तरफ ऊपरी छोर पर भी अनुक्रमांक का उल्लेख बड़े अक्षरों में निम्नलिखित प्रकार करना चाहिए। तो आप ध्यान से इस फॉर्म को भरना, मैं फॉर्म भरना आपको सिखा दूंगा नेक्स्ट video में। अभी आप इसको किसी भी साइबर कैफे में जाकर निकलवा लो फॉर्म को, और जैसे जैसे मैं बताऊंगा ऐसे ऐसे आपको इस फॉर्म को भरना है। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी। जो बच्चा अपना साल बचाना चाहता है, जिसको लगता है कि मैं मेरे जो मार्क्स हैं वो कम दिए गए हैं, तो वो बिल्कुल रीचेकिंग कॉपी कराए। और भगवान से मैं दुआ करूंगा कि आप जब रीचेकिंग के लिए भेजोगे कॉपी के लिए तो भगवान करे सब कुछ अच्छा ही हो, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे केस मैंने देखे हुए हैं, तो उन केसों में बहुत बच्चे पास भी होते हैं। तो जिन बच्चों का साल बर्बाद हो गया, जो फेल हो गए, वो भी रीचेकिंग के लिए भेजिए, जिनको लगता है कि विश्वास है कि हम पास हो जाएंगे। लेकिन हिम्मत, जो बंदे हिम्मत हारते हैं वो हमेशा टूटते हैं, तो आपको टूटना नहीं है, हमेशा आपको आगे बढ़ना है। यदि आपका एक साल बर्बाद होता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि उस साल में आप कुछ नहीं करोगे। आप इतना करो कि आप टॉप लिस्ट में आओ, उत्तराखंड की फर्स्ट नंबर पर लाओ अपने नाम को। ये आप अपने अंदर जुनून बनाइए। तो मैं आपके साथ हूँ, हमेशा आपके साथ हूँ। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये जानकारी हमारे द्वारा दी गई है जो ये अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस video को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिए, और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स के पास हमारे video के लिंक को शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you.